नमस्कार वन इंडिया हिंदि में आपका स्वावत है केरल में जानवरों के साथ दुर्वहवार का एक बेहद शर्मनाक मामला सामने आया है इस घटना को सुनकर आपकी रुह काप जाएगी कि कोई इंसान आखर कैसे इस हद तक वहशी पन कर सकता है यहां कुछ शरार्थी तत्वों ने एक गर्भवती हधनी को पटाकों से भरा अननास खिला दिया पटाके हधनी के मुँ में फट गए और हधनी के गर्भ में पल रहे बच्चे समेथ उसकी मौथ हुए यह मामला वीते बुद्वार का बताया जा रहा है जानकारी के मुताबिक मामला मलपुरम जिले का है गर्भवती भूकी हधनी भोजन की तलाश में जंगल के बहार आ गई वो गाउं में भटक गई कुछ इस्थानिये लोगों ने उसके साथ शरारत की और उसे अननास में पटाके भर कर खिला दिया भूक से बेहाल हधनी ने वो अननास खा दिया और कुछ ही देर बाद उसके बेट के अंदर पटाके फटने लगे जिससे उसका मुँ और जीव फट गई बता दे कि इस पटाके से भरे अननास को खाने के बाद हधनी ग्वेलियार नदी तक गई और वहीं पर खड़ी रही फोटो में देखा जा सकता है कि हधनी अपने मूँ और सूंड को पानी के भीतर करके खड़ी है ताकि उसे आस सहनिये दर्द से कुछ राहत मिल सके सूशना के बाद पहुची रेस्क्यू टीम हधनी को लेकर आई हलाकि कुछ देर बाद ही हधनी ने दम दोर दिया इस दर्दनाग घटना की वन विभाग के एक अधिकारी ने तस्वीरी शूशल मीडिया में पोस्ट की वन अधिकारी मोहन कृष्णन ने तस्वीरें शेयर करते हुए लिखा कि उसने हर किसी पर भरोसा किया लेकिन जब वो अननास उसके मुँ में फट गया तो दंग रहे गई और अपने बारे में नहीं सोच रही थी बलकि वो अपने 18-20 महिने के बच्चे के बारे में सोच रही थी जो कि उसके गर्भ में था इस हदनी ने किसी भी वेक्ती को नुकसान नहीं पहुँचाया बावजूद इसके की वो बेहद दर्द में थी उसने किसी का घर नहीं तोड़ा इसलिए मैं कहता हूँ कि वो देवीय हदनी थी वन अधिकारी के तस्वीरे शेयर करने के बाद शोशल मीडिया पर लोगों का गुसा फूट पड़ा लोग अलग अलग तरीके से अपना गुसा जाहिर कर रहे हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे हैं वन इंडिया किंदी के साथ